दोस्तो लंच के बाद शुरू हुए खेल में पिच के बीच रोहित शर्मा की डेरेल मिचल और अमपायर्स के साथ एक हीटेड आर्गुमेंट देखने को मिली और इस दोरान विराट कोहली को भी बीच में आना पड़ा जी हां दोस्तो भारत और न्यूजी लैंड के बीच मुंबई के वानखेडे स्टेडियम में सीरीज का तीसरा और लास्ट टेस्ट मुकाबला खेला जा रहा है जहां टॉस जीतने के बाद न्यूजी लैंड ने पहले बल्लेबाजी करना चुना लेकिन फिर टीम इंडिया के गेंदबाजों ने शानदार गेंदबाजी से पहला सेशन अपने नाम कर लिया इसी दोरान लंच के बाद के ओवर में जब डेरेल मिचल बल्लेबाजी कर रहे थे और बॉलिंग एंड पर थे रवींदर जडेजा तब डेरेल मिचल जान बूज कर बैटिंग स्टांस लेने के बाद साइड स्क्रीन का बहाना करके हटने लगे और जडेजा और इंडियन प्लेयर्स को इरिटेट करने लगे जिसकी वजह से सरफराज खान ने डेरेल मिचल से कुछ अबशब्द कह दिये जिसके बाद रोहित शर्मा तुरंथी डेरेल मिचल के पास गए और कहा की और फिर रोहित की अंपायर मिचल के साथ हो रही इस बहसबाजी के बीच विराट कोहली भी आए और अपने जाने माने बेन स्टोक्स वाले अंदाज में डेरेल मिचल की अकल भी ठिकाने लगा दी दोस्तों क्या चेतेश्वर पुजारा को टेस्ट टीम में वापस जगह दी जानी चाहिए? कमेंट करके बताईए